Hello and welcome to AD Education YouTube channel, जहां आपको मिलते हैं क्वालिटी एजुकेशनल और टेक्नोलॉजी से संबंधित वीडियो। तो चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए दबाइए सब्सक्राइब के बटन को, साथ ही दबाइए घंटी के आइकन को लेटेस्ट वीडियो की जानकारियां सबसे पहले पाने के लिए। सभी शिक्षकों को मेरा नमस्कार। आप इस समय देख रहे हैं NIOS DELED video lecture series। इस सीरीज़ में हम NIOS D.El.Ed syllabus के हर इकाई के हर टॉपिक को कवर कर रहे हैं। यहाँ पढ़ाया जा रहा है आपको लेक्चर्स के माध्यम से। इससे पहले के सभी वीडियोस देखने के लिए आप वीडियो के नीचे दी गई डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर आप क्लिक करें, वहाँ से आप सारे वीडियोस देख सकते हैं। और आज हम जो अपना वीडियो है उसमें इस लेक्चर में हम कवर करने जा रहे हैं अपना नेक्स्ट टॉपिक, जो कि है 2.2.2, 2.2.2, इस जो कि है मुदालियर आयोग। इससे पहले हमने पढ़ा राधाकृष्णन आयोग, इकाई 2 का ये टॉपिक है, कोर्स 501 का। तो चलिए शुरू करते हैं मुदालियर आयोग को। मुदालियर आयोग, जैसा कि मैंने आपको पहले बता, बताया है इससे पहले भी कि कुछ आयोग गठित किए गए थे स्वतंत्रता काल के पश्चात, यानी इंडिपेंडेंस डे के बाद। तो मुदालियर आयोग बना था 1952 में, ये इसका समय दिया गया है आपके सिलेबस के अनुसार। और इसका गठन जो किया गया था मुदालियर आयोग का, वो उन्नीस सौ बावन में किया गया था, 1952 में। और इस आयोग को मुख्य रूप से माध्यमिक शिक्षा आयोग कहा जाता है, यानी कि सेकेंडरी एजुकेशन कमीशन। और चूंकि इसको डॉक्टर लक्ष्मण स्वामी मुदालियर इस आयोग के अध्यक्ष थे, तो उनके नाम पर ही ये आयोग का नाम रखा गया है एक तरह से। इस आयोग का जैसे मैंने आपको बताया कि माध्यमिक शिक्षा आयोग था। राधाकृष्णन आयोग इससे पहले जो हमने पढ़ा वो विश्वविद्यालयी शिक्षा पर उसका मेन फोकस था, उसने ध्यान दिया, उसी संबंध में सुझाव दिए। मुदालियर आयोग ने जो माध्यमिक शिक्षा है उस संबंध में, उसकी बेहतरी के संबंध में, इसके स्ट्रक्चर को बेहतर बनाने के संबंध में, इसके विकास के संबंध में कुछ महत्वपूर्ण सुझाव अनुशंसाएं दी मुदालियर आयोग ने। और इसका उद्देश्य था माध्यमिक शिक्षा के उद्देश्यों, संगठन तथा इसका प्राथमिक और जो उच्च शिक्षा है यानी कि प्राइमरी और हायर एजुकेशन है उससे किस प्रकार संबंध बना बिठाया जाए, किस तरह से कनेक्ट किया जाए इसको, और विभिन्न प्रकार के जो माध्यमिक विद्यालय हैं यानी कि मिडिल स्कूल्स हैं एक तरह से, उनको उनके संदर्भ में किस तरह से जो माध्यमिक शिक्षा है यानी कि मिडिल एजुकेशन है एक तरह से, जो सेकेंडरी एजुकेशन है माफ़ कीजिएगा, और उसको किस तरह से रीस्ट्रक्चर किया जाए, पुनर्गठित किया जाए और उसे उसमें बदलाव किए जाएं जिससे कि ये सेकेंडरी एजुकेशन जो है माध्यमिक शिक्षा बेहतर बन सके।
तो मुदालियर आयोग ने अध्यापकों की समस्याओं पर भी ध्यान दिया। अध्यापकों के अध्यापकों के संबंध में जो शिक्षा दी जाती है उनको, यानी कि उनकी ट्रेनिंग के कार्यक्रमों पर विशेष ध्यान दिया कि किस तरह से जो शिक्षक पढ़ाते हैं अलग अलग प्राइमरी स्कूल्स में प्राइमरी एजुकेशन देते हैं और सेकेंडरी एजुकेशन देते हैं तो उनको किस प्रकार से जो ट्रेनिंग की व्यवस्था की जाए जिससे कि वो और बेहतर बन सकें। तो इसने मुख्य एक तरह से इस चीज़ का आधार रखा कि अध्यापक शिक्षा को दो प्रकार की संस्थाएँ होनी चाहिए जो कि ट्रेनिंग दें, यानी कि अध्यापकों की ट्रेनिंग के लिए दो प्रकार की संस्थाओं की अलग अलग व्यवस्था होनी चाहिए। ये इसने एक महत्वपूर्ण सुझाव दिया। उन्होंने बताया कि इसके लिए जैसे पहला होना चाहिए प्राइमरी टीचर ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट्स बनाए जाने चाहिए, यानी कि जो प्राथमिक अध्यापक है उनके प्रशिक्षण के लिए अलग से संस्था होनी चाहिए जिसका उद्देश्य हो सभी ऐसे विद्यार्थियों को प्रशिक्षित करना, यानी ऐसे अभ्यर्थियों को, यानी कि जो टीचर्स हैं, जो प्राथमिक शालाओं में अध्यापक हैं, उन्हें ट्रेनिंग देना जो कि मैट्रिकुलेशन और हायर सेकेंडरी पास हों। ये मुख्यतः इसमें, और यह कार्यक्रम दो वर्ष का होगा, ऐसा इसका सुझाव, ऐसी इसकी तरफ से बताया गया इस आयोग के द्वारा। और जो दूसरा है, मैंने बताया कि सेकेंडरी एजुकेशन इंस्टीट्यूट होने चाहिए सेकेंडरी टीचर्स के लिए, यानी कि माध्यमिक अध्यापकों के प्रशिक्षण के लिए अलग से संस्था होनी चाहिए जो कि होगी विश्वविद्यालय से मान्यता प्राप्त और संबंधित होगी। तो इनका उद्देश्य होगा जो कि ग्रेजुएट टीचर्स हैं, जिन्होंने स्नातक कर रखा है, उनको एक साल की अवधि के लिए, यानी कि यानी कि वन ईयर कोर्सेज इनके द्वारा चलाए जाएं और जो ग्रेजुएट टीचर्स हैं उनको शिक्षित किया जाए। तो पहले में आ गया जिन्होंने मैट्रिकुलेशन और हायर सेकेंडरी पास टीचर्स हैं उनकी ट्रेनिंग के लिए अलग से इंस्टीट्यूशन बनाए जाएं, primary teachers training institute, and जो माध्यमिक अध्यापक हैं उनके लिए अलग से इंस्टीट्यूट बनाए जाएं, सेकेंडरी टीचर्स ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट। तो ये इसने मुख्य सुझाव दिया। और अध्यापक प्रशिक्षार्थियों से, यानी कि जो जो भी अध्यापक ट्रेनिंग लेंगे उनसे ये अपेक्षा थी कि वह एक से अधिक जो सिलेबस हैं उनमें और जो पाठ्यक्रम है या जो सब्जेक्ट चलाए जाएं उनमें जो प्रशिक्षण है वो प्राप्त करें, यानी कि अपनी ट्रेनिंग करें बेहतर बनने के लिए। और जो महाविद्यालय यानी कि जो इंस्टीट्यूशंस ट्रेनिंग के लिए स्थापित किए जा रहे थे उन उनसे ये अपेक्षित था, यानी उनसे एक्सपेक्टेशन थी कि वो अपने यहाँ पर ऐसे पाठ्यक्रमों को, शॉर्ट टर्म कोर्सेज को, यानी कि छोटे कोर्सेज को, स्पेशल कोर्सेज को चलाएं अपने यहाँ पर, जो कि स्पेशल शिक्षा प्रदान करें और कॉन्फ्रेंसों का आयोजन किया जाए उनके द्वारा जो कि प्रोफेशनल और वोकेशनल एजुकेशन पर फोकस हो, यानी कि व्यावसायिक और सांवृत्तिक शिक्षा जैसे कि हम पहले पढ़ चुके हैं। तो विशेषकर मतलब ये बताया गया कि जो इंस्टीट्यूशन खोले जाएं वो शॉर्ट टर्म कोर्सेज पर और ऐसे विशेष अवधि के कोर्सेज पर ध्यान दें, ऐसे विषयों में शिक्षा कराएं जो कि वोकेशनल एजुकेशन पर ध्यान दें और बेहतर अध्यापकों को प्रशिक्षित करने में सहायक हो। तो ये मुदालियर आयोग में मुख्य रूप से बताया गया था। और यह अपेक्षा थी कि महाविद्यालय, जो प्रशिक्षण महाविद्यालय यानी कि ट्रेनिंग इंस्टीट्यूशंस हैं, वो साथ साथ में रिसर्च पर भी ध्यान दें और इसके लिए एक अलग से रिसर्च या स्कूल खोलने की सुझाव भी दिया गया है जो महाविद्यालय के साथ ही खोले जाए, यानी कि जो इंस्टीट्यूशनों में एक ऐसा विभाग बनाया जाए या ऐसा अलग से एक स्कूल क्रिएट किया जाए जिसमें रिसर्च का काम हो, शिक्षा से रिलेटेड कुछ अच्छी चीज़ें निकल कर आ सकें। और आयोगों ने, आयोग ने, इस आयोग ने आवासीय सुविधाओं के सहित निःशुल्क प्रशिक्षण की ज़बरदस्त सिफारिश की, यानी कि ऐसे विद्यालयों को, ऐसे इंस्टीट्यूशन को स्थापित किया जाए जहां पर रहकर आप आवास, आवासीय सुविधाएं हों और वहां बिना किसी पैसे के यानी कि निःशुल्क ये प्रशिक्षण प्राप्त किया जा सके अध्यापकों के द्वारा। तो इस आयोग की अनुशंसाओं के द्वारा, रिकमेंडेशन, सुझावों के द्वारा जो अध्यापकों की ट्रेनिंग थी खासकर, और सेवारत जो अध्यापक थे यानी कि जो काम कर रहे थे उनकी ट्रेनिंग के लिए जो काम किया गया उस पर बहुत बड़ा इफेक्ट आया, यानी कि टीचर की ट्रेनिंग के संबंध में जो एक बड़ा बदलाव आया उसमें इस आयोग का बहुत बड़ा योगदान था और आज भी कहीं ना कहीं देखने मिलता है ये। तो ये था मुदालियर आयोग। इस आयोग के संबंध में, इस टॉपिक के संबंध में जो महत्वपूर्ण प्रश्न हो सकते हैं वो फर्स्ट ये रहेगा कि मुदालियर आयोग कब बना, इसको किसकी अध्यक्षता में बनाया गया। तो वो आंसर रहेगा उन्नीस सौ बावन में भारत सरकार द्वारा मिस्टर लक्ष्मण स्वामी मुदालियर के इसके अध्यक्ष थे, उनकी अध्यक्षता में इसको बनाया गया था। दूसरा रहेगा इसके उद्देश्य क्या थे इस आयोग के, तो इसका उद्देश्य थे माध्यमिक शिक्षा की जांच करना और प्राथमिक और उच्च शिक्षा के साथ इसका संबंध इस तरह से समझना कि माध्यमिक शिक्षा को पुनर्गठित किया जा सके, उसमें कुछ महत्वपूर्ण बदलाव किए जा सकें। तीसरा प्रश्न होगा कि इस कार्यक्रम, इस मुदालियर आयोग के अनुसार अध्यापक शिक्षा को किन दो भागों में विभाजित किया गया, तो इसका उत्तर रहेगा पहला है प्राइमरी टीचर ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट तैयार करना, जो मैट्रिकुलेशन और हायर सेकेंडरी पास टीचर्स हैं उनके लिए, और जो ग्रेजुएट टीचर्स हैं उनके लिए सेकेंडरी टीचर्स ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट स्थापित करना और उसमें प्रशिक्षण देना। तो ये मुख्य प्रकार के इसमें तीन क्वेश्चंस बन सकते हैं, तो इसे आप कवर कर लें। और इस वीडियो लेक्चर्स में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम कवर करेंगे अगला टॉपिक 2.2.3 महिला शिक्षा पर राष्ट्रीय समिति, दुर्गाबाई देशमुख समिति। तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और सब्सक्राइब करें अगर आपने नहीं किया है हमारे चैनल को।